बेट या प्रशाद नहीं, चप्पल और सेंडे चड़ाते इस मंदिर में, चान के रह जाएंगे दंग आपने तो देखा ही होगा कि लोग मंदिर जाने से पहले चप्पल बाहर उतारते हैं इसमें कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस मंदिर में लोग प्रशाद या भेट नहीं, चप्पल तथा सेंडे चड़ाते हैं ऐसी अनूखी खाशियत वाला एक मंदिर मध्य परदेश की राज़धानी भोपाल में इस्थित है भोपाल में एक छोटी सी पहाड़ी पर इस्थित है देवी का सिधात्री मंदिर इस मंदिर को जी जी बाई मंदिर के नाम से भी जाना जाता है इस मंदिर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि जब भी किसी श्रद्धालू की मंनत पूरी होती है तो वो श्रद्धालू माता को सेंडिल या चपड़ की भेट चड़ाता है आज से करीब 18 साल पहले एक महराज ने यहां देवी की मूर्दी की स्थापना की थी वो देवी को अपनी कन्या की तरह मानते थी जब मंदिर की देवी प्रतिमा का विवाह करवाया गया तब भी उन्होंने एक पिता की तरह देवी का कन्या दान किया था भोपाल ही नहीं, मध्य प्रदेश के अन्य स्थानों से ही भक्त इस मंदर में मननत मांगने के लिए आते हैं जब भी किसी भक्त की मननत पूरी हो जाती है तो भक्त अपने सामारते अनुसार माता को भेट चड़ाता है आश्चर्य की बात तो यह है कि यहां भेट में परशाद, फल, फूल के सब चीज़े नहीं बलकि माता को नहीं नहीं चपलों और सेंडलों की भेट चड़ाई जाती है यहीं नहीं माता को मौसम के अनुसार भी भेट चड़ाई जाती है जैसे गर्मियों के मौसम में माता को टोपी, धूप के चश्मे की भेड चढ़ाई जाती है, इसी प्रकार सरदी के मौसम में स्वेटर मफलर आदी चढ़ाई जाते हैं ना सिर्फ मंदिर के पुजारी, अभी तु यहां आने वाले भक्त भी देवी को बेटी रूप ही माते हैं और उनकी देख भाल करते हैं यहां की पूजा करने वाले पुजारी के अनिसार कभी कभी दिन में तीन से चार बार देवी के वस्तर वदलने पड़ते हैं ऐसा तब होता है कि जब लगता है कि देवी पहनाए हुए वस्तरों से खुश नहीं है इस मंदिर की मानेता विदेशों में भी फैली है कुछ अब प्रवासी भार्द्य भक्त देवी के लिए चपल और सैंडल के भेट विदेशों से भी भेशते हैं हर रोज यहां काफी मात्रा में चपल और सैंडल चड़ावे में आते हैं मंदिर प्रवंधन इन चपल और सैंडल को एक दिन मंदिर में रखता है और उसके बाद उन सब लोगों में बाट देता है देखा आपने जहां एक और किसी मंदिर में चपल जूते ले आना वर्जत होता है वहीं इस मंदिर में भेट के रूप में चपल और सैंडल ही चड़ाते हैं इसलिए तो कहते हैं देश मेरा रंग्रेज यह बाबु घाट घाट यहां घटता जा दू झाल झाल